हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे कक्षा दसवीं हिंदी विषय का त्रैमासिक परीक्षा का पेपर। तो शुरू करते हैं। इसका प्रश्न नंबर जो पहला है वह है सही विकल्प का चयन कर लिखिए। तो इसमें जो सही विकल्प है चयन करना और हमें लिखना है। तो इसका पहला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी पद्य साहित्य को विभाजित किया है। तो रामचंद्र शुक्ल जो है इन्होंने हिंदी पद्य साहित्य को कितने कालों में विभाजित किया है? तीन कालों में, चार कालों में, सात में या आठ में? तो इसका उत्तर आएगा चार कालों में। ठीक है, चार कालों में विभाजित किया है, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। इसके बाद अगला है, परसु का अर्थ होता है। परसु का अर्थ होता है पत्थर, बाण, फरसा या धनुष। तो इसका उत्तर होगा फरसा। परसु का अर्थ होता है फरसा। इसके बाद अगला है, विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगादृश निष्पत्ति परिभाषा है। विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगादृश निष्पत्ति परिभाषा, तो यह परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा है भरत मुनि की, भरत मुनि की। इसके बाद अगला है, अंतिम बार हालदार साहब ने नेताजी की मूर्ति पर कौन सा चश्मा लगा देखा था? अंतिम बार हालदार साहब ने नेताजी की मूर्ति पर कौन सा चश्मा लगा देखा था? तो इसका उत्तर होगा सरकंडे का। ठीक है, सरकंडे का चश्मा लगा देखा था जो कि बच्चों ने लगाया था। इसके बाद अगला है, जिन मूल शब्दों से मिलकर समास बना है उसमें पहले पद को कहते हैं। जिन मूल शब्द से मिलकर समास बना है उस, उसमें से पहले पद को कहते हैं पूर्वापर, पूर्व पद, उत्तर पद या मध्य पद। तो इसका उत्तर होगा पूर्व पद। ठीक है, पूर्व पद। इसके बाद अगला है, माता का आंचल पाठ के आधार पर मकई के खेत में झुंड चर रहा था। माता का आंचल पाठ के आधार पर मकई के खेत में झुंड चर रहा था। तो किसका झुंड चर रहा था? बकरियों का, भैंसों का, भेड़ों का या चिड़ियों का? तो इसका उत्तर होगा चिड़ियों का। इसके बाद रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। प्रश्न नंबर दूसरा है और इसमें पहला, तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना भाषा में की थी। तो किस भाषा में की थी? तो इसका उत्तर होगा अवधी। ठीक है, अवधी। तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना अवधी भाषा में की थी। इसके बाद अगला है, आश्रय की बाह्य चेष्टाओं को कहते हैं। तो आश्रय की बाह्य जो चेष्टा है उन्हें कहते हैं अनुभाव। अनुभाव, आश्रय की बाह्य चेष्टाओं को अनुभाव कहते हैं। इसके बाद अगला है, विस्तृत कलेवर वाले काव्य को कहते हैं। तो विस्तृत कलेवर वाले काव्य को महाकाव्य कहते हैं, महाकाव्य कहते हैं। इसके बाद अगला है, दिल्ली चलो का नारा दिया था। तो दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो इसका उत्तर आएगा सुभाष चंद्र बोस।
सुभाष चंद्र बोस। दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। इसके बाद अगला है, वाक्य से किसी क्रिया के करने या होने की सामान्य सूचना मिलती है। किस प्रकार के वाक्य से मिलती है? तो यहाँ पे रिक्त स्थान में हम लिखेंगे विधानवाचक वाक्य से। विधानवाचक, तो विधानवाचक वाक्य है। विधानवाचक वाक्य से किसी क्रिया के करने या होने की सूचना मिलती है, तो यहाँ रिक्त स्थान में आएगा विधानवाचक। इसके बाद अगला है, भोलानाथ और उसके साथी अमोले को घिसकर बनाते थे। भोलानाथ और उसके साथी अमोले को घिसकर बनाते थे, तो यहाँ पे आएगा शहनाई। शहनाई। भोलानाथ और उसके साथी अमोले को घिसकर शहनाई बनाते थे। इसके बाद अगला प्रश्न नंबर तीसरा है, निम्नलिखित कथनों के समक्ष सत्य या असत्य लिखिए। तो इसमें पहला है, सूरदास के पद में तेल की गागरी श्री कृष्ण को कहा गया है, तो यह कथन असत्य है, असत्य है। इसके बाद है, संचारी भावों की संख्या तैतीस मानी गई है, तो यह कथन सत्य है क्योंकि संचारी भावों की संख्या तैतीस मानी गई है। इसके बाद अगला है, बाल गोविंद भगत मझले कद के गोरे चिट्टे व्यक्ति थे, तो यह कथन भी सत्य है। अगला है, लेखक ने मैया के आंचल को प्रेम और शांति के चंदोवे की छाया कहा है, तो यह कथन भी सत्य है। अगला है, वाक्य, वाच्य के चार प्रकार है, ठीक है, वाच्य के चार प्रकार है, तो यह कथन असत्य है क्योंकि वाच्य के तीन प्रकार होते हैं। अगला है, लेखक शिवपूजन सहाय के पिता आटे की गोलियां मछलियों को खिलाते थे, तो यह कथन सत्य है। तो इस प्रकार से सत्य असत्य हम लिखेंगे। इसके बाद प्रश्न नंबर चौथा है, सही जोड़ी मिलान कर लिखिए। इसमें स्तंभ और स्तंभ ब है। स्तंभ अ में है भृगुकुल के ध्वज, दोहा, कहानी के तत्व, निस्तब्धता, गले का हार, महतारी। और स्तंभ ब में है माता, बहुत प्रिय, सन्नाटा, लक्ष्मण, अर्ध सममात्रिक छंद, चार छह, महात्मा, परशुराम, वर्णिक छंद, कोलाहल और आभूषण। तो इसकी जोड़ी बनाएंगे तो भृगुकुल के ध्वज जो थे परशुराम थे, ठीक है, भृगुकुल के ध्वज परशुराम, इसकी एक नंबर से जोड़ी बनेगी। इसके बाद जो दोहा है यह अर्ध सममात्रिक छंद है, तो यहाँ पे दूसरे की जोड़ी यहाँ से बनेगी। अगला है कहानी के तत्व, तो कहानी के तत्व छह होते हैं, तो यहाँ जोड़ी बनेगी। फिर इसके बाद है निस्तब्धता, इसका अर्थ होता है सन्नाटा, तो चौथे की जोड़ी यहाँ बनेगी। अगला है गले का हार, तो इसका अर्थ होता है बहुत प्रिय, और महतारी, इसका अर्थ है माता। तो इस प्रकार से हम जोड़ी बनाएंगे। तो जिसके सामने जो उसकी सही जोड़ी वह उसको लिखनी है, उसी के सामने इस प्रकार से हम उत्तर लिखेंगे।
इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। तो इसमें पहला है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद किस घटना के कारण हुआ था? राम लक्ष्मण परशुराम संवाद किस घटना के कारण हुआ था? तो इसका उत्तर होगा शिव धनुष टूटने की घटना से। शिव धनुष टूटने की घटना से। जैसे ही शिव धनुष तोड़ा, टूट, तोड़ा था, वैसे ही परशुराम वहां पर आए थे। तो इस घटना से यह राम लक्ष्मण परशुराम संवाद की घटना का कारण था यह। उसके बाद उद्दीपन किससे कहते हैं? उद्दीपन किससे कहते हैं? तो इसका उत्तर होगा स्थायी। तो प्रश्न है उद्दीपन किसे कहते हैं? इसका उत्तर है स्थायी भाव को बढ़ाने के कारण उद्दीपन कहलाते हैं। जो स्थायी भाव को बढ़ाने वाले जो कारण होते हैं वह उद्दीपन कहलाते हैं। इसके बाद है दो स्वरों के आपस में मिलने पर कौन सी, इसके पहले ही बालगोबिन भगत की प्रभातियां किस माह से शुरू होकर किस माह तक चलती थी? ठीक है, तो बालगोबिन भगत की जो प्रभातियां है वह कार्तिक मास, कार्तिक माह से फागुन, कार्तिक माह से फागुन माह तक चलती थी। कार्तिक माह से फागुन माह तक चलती थी। ठीक है, फागुन लिखा है यहाँ पर, तो कार्तिक माह से फागुन माह तक बालगोबिन भगत की प्रभातियां चलती थी। इसके बाद है दो स्वरों के आपस में मिलने पर कौन सी संधि होती है? यदि दो स्वर आपस में मिलेंगे तो वहां पर स्वर संधि होगी। तो इसका उत्तर बहुत आसान है, स्वर संधि लिखेंगे हम। दो स्वरों के आपस में मिलने से स्वर संधि होती है। इसके बाद है आम के आम गुठली के दाम लोकोक्ति का अर्थ लिखिए। तो इसका अर्थ है दोहरा लाभ। ठीक है, इस लोकोक्ति का अर्थ है दोहरा लाभ। आम के आम गुठली, गुठलियों के दाम, इस लोकोक्ति का अर्थ है दोहरा लाभ। इसके बाद है हिंदी का स्मरण शिल्प में लिखा गया पहला उपन्यास कौन सा माना जाता है? तो इसका उत्तर होगा देहाती दुनिया। देहाती दुनिया, देहाती दुनिया जो है यह स्मरण शिल्प में लिखा गया पहला उपन्यास माना जाता है हिंदी का, देहाती दुनिया। ठीक है, इसके, इसके बाद है दो दो नंबर के प्रश्न। रीतिकाल की कोई दो विशेषताएं प्रवृत्तियां लिखिए अथवा नई कविता के कोई दो कवि एवं उनकी एक एक रचना का नाम लिखिए। अगला है सूरदास अथवा तुलसीदास की काव्यगत विशेषताएं निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखिए। तो यहाँ पे बिंदु है दो रचनाएं, भाव पक्ष, कला पक्ष।
इसके बाद एक कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने किस प्रकार अभिव्यक्त किया? अथवा है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद पाठ के आधार पर राम के स्वभाव की कोई दो विशेषताएं लिखिए। तो ये दो दो नंबर के जितने भी प्रश्न हैं इनकी तैयारी हम अगले वीडियो में करेंगे, जिसमें सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम तैयार करेंगे। इसके बाद है गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात कही है, अथवा लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या क्या विशेषताएं बताई, कोई दो विशेषताएं लिखिए। इसके बाद है प्रबंध काव्य किसे कहते हैं, प्रबंध काव्य के भेद के नाम लिखिए, अथवा है हास्य रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। इसके बाद अगला प्रश्न है महाकाव्य और खंड काव्य में कोई दो अंतर लिखिए, अथवा चौपाई छंद के लक्षण उदाहरण सहित लिखिए। इसके बाद अगला है रिपोर्ट रिपोर्ताज किसे कहते हैं, किसी एक रिपोर्ताज का नाम उसके लेखक सहित लिखिए और इसके अथवा में है जीवनी और आत्मकथा में कोई दो अंतर लिखिए। इसके बाद अगला प्रश्न है स्वयं प्रकाश अथवा रामवृक्ष बेनीपुरी की साहित्यिक विशेषताएं निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखिए। तो यहाँ पे जो बिंदु दे रखे हैं वो है दो रचनाएं, भाषा, शैली। इसके बाद अगला प्रश्न है मूर्ति पर लगा सरकंडे का चश्मा क्या उम्मीद जगाता है, अथवा बालगोबिन भगत की दिनचर्या लोगों के अचरज का कारण क्यों थी। इसके बाद अगला है कैप्टन बार बार मूर्ति पर चश्मा क्यों लगा देता था, अथवा बालगोबिन भगत के मधुर गायन की विशेषताएं लिखिए। इसके बाद प्रश्न नंबर 16 जो है निम्नलिखित वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। तो इसका पहला है जो बात लोगों से सुनी गई हो उसे कहते किंवदंती, और कम खर्च करने वाला कहलाता है मितव्ययी, और इसके अथवा में मुहावरे हैं। अगला जो है प्रश्न भोलानाथ अपने साथियों को देखकर सिसकना क्यों भूल जाता है लिखिए, अथवा बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं लिखिए। इसके बाद जो काव्यांश है वह संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या इसकी चैनल की प्लेलिस्ट में उपलब्ध है, आप आसानी से देख सकते हो। तो यहाँ पे जो पद्यांश दे रखा वह है हमारे हरिर हारिल की लकड़ी, जो कि सूरदास पद जो आपके काव्यखंड का पाठ एक है उससे है, और उसके अथवा में है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद का पद नाथ शंभुधनु भंजनिहारा होई केऊ एक दास तुम्हारा, तो ये पहला पद दे रखा है। इसके बाद जो गद्यांश है संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या में उसमें दे रखा है अब हालदार साहब को बात कुछ कुछ समझ में आई, एक चश्मे वाला है जिसका नाम कैप्टन है, उसे नेताजी की बगैर चश्मे वाली मूर्ति बुरी लगती। तो यह वाला गद्यांश दे रखा है जिसे आप आसानी से कर सकते हो। यदि आपको गद्यांश की भी तैयारी करनी है और पद्यांश की भी, तो आप कमेंट करके बता सकते हो। तो इस प्रकार से हमने हिंदी का त्रैमासिक परीक्षा का पेपर देख लिया और एक मॉडल पेपर है। इसी तरह का पेपर आपके एग्जाम में आएगा। इसके बाद जो प्रार्थना पत्र और निबंध आने वाले हैं उसकी तैयारी हम अलग से करेंगे। कौन कौन से प्रार्थना पत्र और निबंध महत्वपूर्ण हैं। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा दसवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।